जो छत्तीसगढ़ के बच्चे हैं, क्या स्ट्रेटजी हमको प्लान करनी चाहिए, किस तरीके से हमको तैयारी करनी चाहिए। छत्तीसगढ़ के bsc nursing का फॉर्म नहीं भरा है तो सात मार्च से आपके एग्जाम के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, तेईस जून को आपका एग्जाम हो सकता है। हेलो एंड welcome everyone, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है जय अकेडमी के इस प्लेटफॉर्म पर। मैं आपका बड़ा भाई जय। जो छत्तीसगढ़ के बच्चे हैं, जो लगातार मेरे पास में कॉल्स आ रहे थे कि भैया छत्तीसगढ़ के फॉर्म जो निकल चुके हैं उनके फॉर्म के बारे में आप कुछ बताइए कि कैसे क्या करें और उसके बाद में क्या स्ट्रेटजी हमको प्लान करनी चाहिए, किस तरीके से हमको तैयारी करनी चाहिए। तो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट लेके मैं आ गया हूँ आपके साथ कि आपके छत्तीसगढ़ के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और अब खत्म होने के कगार पे है, यानी कि आपके फॉर्म दो दिन के अंदर खत्म हो जाएंगे। तो आप में से वो विद्यार्थी, वो अभ्यर्थी जिसने अभी तक छत्तीसगढ़ के bsc nursing का फॉर्म नहीं भरा है वो जरूर से फॉर्म भर दे, क्योंकि अगर आपने ये फॉर्म नहीं भरा तो आप छत्तीसगढ़ के डोमिसाइल स्टेट होने के बाद में अपना एक साल खराब कर बैठेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, फॉर्म स्टार्ट हो चुकी है और फॉर्म की अब लास्ट डेट यानी अंतिम तारीख आ चुकी है। कब अंतिम तारीख है, क्या क्राइटेरिया है, कौन कौन फॉर्म भर सकता है और किस तरीके से तैयारी करनी है, एग्जाम का पैटर्न क्या है और छत्तीसगढ़ के बच्चे और कहां कहां फॉर्म भर सकते हैं, इन तमाम क्वेश्चंस को मैं लूंगा इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को बने रहिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो नया बच्चा आ रहा है छत्तीसगढ़ से वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं, कैसे क्या सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जय अकेडमी पे आपके हर रोज daily free of cost test हो रहे हैं, exactly free of cost test हो रहे हैं हर बच्चे के, शाम को चार बजे। उनमें से जो बच्चा टॉप करता है वो लिस्ट आपके सामने है, जैसे सोनू सैनी जी, ये तीन अप्रैल का टेस्ट है। तो हर रोज आपके टेस्ट अपडेट होते हैं और मैं वीडियो में बच्चों को अनाउंस करता हूं कि हाँ कौन टॉप कर रहा है। तो ये वो बारह बच्चे हैं और टॉपर्स के नाम भी आ जाते हैं, जिनकी फोटो मेरे पास अवेलेबल होती है वो फोटोज़ भी यहाँ मेंशन हो जाती है। अब सबसे पहले बात करें छत्तीसगढ़ को लेकर कि किस तरीके से छत्तीसगढ़ में सारी चीज़ें हैं। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से आप टेस्ट दे सकते हैं, बस होल्ड करिएगा चीज़ों को। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में अगर बात करें कि कौन कौन सी डेट्स हैं, तो सबसे पहले अगर बात की जाए आपके एग्जामिनेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं सात मार्च से। तो सात मार्च से आपके एग्जाम के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। सात अप्रैल, आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपके पास में पाँच अप्रैल हो चुकी है, यानी पाँच अप्रैल हो चुकी है, आपके पास में सिर्फ दो दिन बचे हैं, ओनली फॉर टू डेज। यानी इन दो दिनों के अंदर आपने अगर फॉर्म नहीं डाला और लास्ट दिन का वेट मत करिएगा, because कई बार साइट से या सर्वर क्रैश कर जाते हैं तो हमको फॉर्म भरने में दिक्कत हो सकती है। तो आप अभी जाके अपने फॉर्म को भरिए। एग्जाम डेट की बात करें तो वो अभी हमारे पास में टेंटेटिव है, यानी कि वो अनुमानित है, आगे बढ़ सकती है। जो डेट है हमारे पास में वो है तेईस जून। कहाँ है ये ऑफिशियल सारी चीज़ें भी मैं आपको बता देता हूँ। आप सबसे पहले आ जाइए हमारे ऑफिशियल चैनल पे, जय अकेडमी के। इस चैनल पे आके आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, because Chhattisgarh से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, छत्तीसगढ़ के कोर्सेज कैसे पढ़ना है, क्रैश कोर्सेज, टेस्ट सीरीज, वो सब कुछ जय अकेडमी और उसकी टीम जो है वो कंप्लीटली आपके लिए बहुत बेस्ट चीज़ कर रही है। अब हमको सबसे पहले आ जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये है आपकी छत्तीसगढ़ की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे आप आएंगे तो आपको दिखेगा प्री पीटीटी, प्री एफएमटी और यहाँ पे bsc nursing के जो पर्टिकुलर एक नोटिस है कि क्या एग्जाम डेट है इनकी, वो सारा आपको दिख जाएगा। अब यहाँ पे मैं इस नोटिस को ओपन कर देता हूँ, आप देखेंगे।
ये आपके पास में नोटिस हो गया। अब आप इस नोटिस के अंदर देखिए एग्जाम की जो डेट है, मैं थोड़ा सा बड़ा जूम कर देता हूँ। आप देखेंगे फॉर्म भरने की जो डेट है वो है सात मार्च, ये स्टार्ट हो चुकी थी और अब ये क्लोजिंग डेट है आपकी सात अप्रैल, यानी सात अप्रैल को आपका एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो क्लोज हो जाएगा। तो उसके बाद आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो जिन्होंने भी अप्लाई नहीं किया वो अप्लाई करिए। एग्जाम डेट के बारे में या फिर हम बात करें करेक्शन विंडो के बारे में, तो आठ नौ दस, कई बार ऐसा होता है कि फॉर्म भरते समय हम मदर नेम मदर नेम की जगह फादर नेम यानी कि माता के नाम की जगह पिता का नाम डाल दिया, डेट ऑफ बर्थ में गलती कर दी, तो इस तरीके की जो भी गलतियां हैं, अपने नाम में गलती कर देना, ये सारी गलतियां आप दूर कर सकते हैं। आठ नौ दस यानी तीन दिन आपको मिलेंगे करेक्शन विंडो जहां पे आपकी ओपन रहेगी। संभावित तिथि यानी टेंटेटिव बारे में बात करें तो मैंने आपको बताया कि तेईस जून को आपका एग्जाम हो सकता है, यानी तेईस जून को आपके एग्जाम की जो डेट है वो बताई गई है। अब इसके आगे भी डेट अभी बढ़ सकती है क्योंकि आपको पता है कि अभी लोकसभा के चुनाव चल रहे हैं, तो चुनाव के तहत आगे चीज़ें बढ़ रही है। अब आगे अगर मैं बात करूं इस नोटिस के अलावा कि एग्जामिनेशन के इंपॉर्टेंट डेट तो बात कर ली, पेपर का पैटर्न क्या है, किस तरीके के एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे, तो सबसे पहले आप देखिए फिजिक्स के यहाँ पे आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, केमिस्ट्री के ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, बायोलॉजी के ट्वेंटी क्वेश्चन हैं, इंग्लिश के ट्वेंटी और नर्सिंग एप्टीट्यूड के ट्वेंटी, कुल मिला के आपके सौ सवाल आते हैं। bsc nursing के एंट्रेंस एग्जाम के लिए बात अगर बात करें तो bsc nursing में जो चार साल का आपका ग्रेजुएशन, इंटीग्रेटेड ग्रेजुएशन का जो कोर्स है वो बहुत अच्छा एक कह सकते हैं आप जनरल कंपटीशन में भी फाइट कर सकते हैं। और एमबीबीएस के बाद में जो बच्चा नीट एग्जाम नहीं क्रैक कर पाता या नीट के बाद में अगर मैं बात करूं तो bsc nursing एक बहुत रेपुटेटेड स्ट्रीम है जहां पे बहुत अच्छी सैलरी भी मिलती है। और छत्तीसगढ़ अभी उन स्टेट्स में आता है जहां पे थोड़ा सा अवेयरनेस कम है bsc nursing को लेके, तो कट ऑफ कहीं लो रहती है, तो आपके पास में ऑप्शन है कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं अपने गवर्नमेंट कॉलेज की सीट को लेके। और छत्तीसगढ़ में आपके आसपास करीब करीब आठ सात से आठ गवर्नमेंट कॉलेजेस मिल जाते हैं जहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी रेपुटेड कॉलेजेस है सारे, तो आपको उसके लिए फाइट ज़रूर करना चाहिए। हर क्वेश्चन एक मार्क्स का है, एग्जाम आपका ऑफलाइन यानी ओएमआर शीट पे होगा और साथ ही साथ में नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी, यानी आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो ये एक प्लस पॉइंट देखने को मिलता है। अब अगर मैं ऑफिशियली इसके बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे ऑफिशियल अनाउंसमेंट के अंदर कंप्लीटली सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। ये देखिए, ये आपके bsc nursing का जो पूरा प्रॉस्पेक्टस है वो मैंने दे रखा है। ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए आपके nursing aptitude, then physics, chemistry, biology and English. English में भी आपका जनरल चीज़ें आती है, क्या सिलेबस रहता है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये रहा आपका सिलेबस फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का। ये आपका नर्सिंग एप्टीट्यूड का कंप्लीटली सिलेबस है। ये सब कुछ आपको आपके बैचेस में पढ़ाया जा रहा है, तो आप इस बैच को इनरोल कर सकते हैं। पर्टिकुलरली आप छत्तीसगढ़ का जो बैच है उसको इनरोल करके नर्सिंग एप्टीट्यूड, इंग्लिश, ये सब चीज़ें अपनी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और अपने सिलेक्शन की सीट को हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे नर्सिंग एप्टीट्यूड का सिलेबस आपको दे रखा है, देन फिर आपका फिजिक्स का सिलेबस आपको दे रखा है, देन केमिस्ट्री का सिलेबस और बायोलॉजी का सिलेबस। अब यहाँ पे जो आपको इंग्लिश का सिलेबस दे रखा है वो कंप्लीटली क्लास ट्वेल्थ का दे रखा है, लेकिन ये कंप्लीटली आपका जैसे कि आप देखेंगे मार्किंग स्कीम वगैरह, तो ये इस तरीके से नहीं है, यानी कि आपके एग्जामिनेशन में लेटर, नोटिस, नोट मेकिंग ये चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं। आपके छत्तीसगढ़ के एग्जामिनेशन में आठ से नौ टॉपिक पूछे जाते हैं इंग्लिश के। वो क्या क्या टॉपिक्स हैं उस पर भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है। एंड साथ ही साथ में कुछ और अगर आपके डाउट्स हो।
आप बिलो द कमेंट सेक्शन में मेरे को जरूर बताइए कि छत्तीसगढ़ में क्या क्या चीज़ें हैं जो आप और जानना चाहते हो या फिर आपके जो भी डाउट्स हो वो। इसके अलावा आपके डाउट्स के लिए मेरे पास में एक सॉल्यूशन है, आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं मेरे नंबर पे। मैं आपको अपने नंबर मेंशन कर देता हूँ, eight six one nine eight five zero five three two, eight six one nine eight five zero five three two. इस नंबर पे आप मेरे को डायरेक्टली कॉल एंड मैसेजेस कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं कि किस तरीके से हमको भैया फॉर्म भरना चाहिए या फिर मेरे को ये ये इशू आ रहे हैं या ये दिक्कत आ रही है, अब मुझे क्या स्टेप लेना चाहिए या कैसे मुझे इन गिने चुने दिनों के अंदर तैयारी करनी चाहिए, ये सारी बातें अपन डील करेंगे। अब नेक्स्ट पे आए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी छत्तीसगढ़ का जो फॉर्म है वो कौन कौन भर सकता है, क्या बाहर के बच्चे भर सकते हैं? तो मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, छत्तीसगढ़ के बाहर के जो बच्चे हैं वो अगर छत्तीसगढ़ में कॉलेज लेना चाहते हैं तो वो गवर्नमेंट सीट के लिए नहीं ले सकते, वो प्राइवेट कॉलेज में जा सकते हैं। अब क्लास ट्वेल्थ है आपका, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से अगर बात करें तो boys and girls both form भर सकती है। अब वो बॉयज़ और गर्ल्स भर सकते हैं, इसका ट्वेल्थ के अंदर 45% से ऊपर स्कोर होना चाहिए। अगर आपका स्कोर 45% से ऊपर का है तो आप चीज़ों को आसानी से कर सकते हो। उसके बाद मैं अगर एज लिमिट के बारे में बात करूं तो 17 ईयर कम से कम होनी चाहिए, 35 ईयर जो है वो मैक्सिमम एज होनी चाहिए। यहाँ पे आपकी जो एज है वो 31 दिसंबर 2007 तक, उसके बारे में अगर बात करें तो यानी कि 2007 से बाद के, यानी 2008, 2009 या फिर 1 जनवरी 2008 भी अगर आपका है तो आप फॉर्म अप्लीकेबल नहीं कर पाओगे। ये तो रही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बातें। डॉक्यूमेंट्स के बारे में, फॉर्म भरते टाइम तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन अगर मैं बात करूं फॉर्म भरते टाइम कहां से फॉर्म भरना है तो क्लास टेंथ की मार्कशीट अपने पास जरूर रखिएगा। उसमें जो डेट ऑफ बर्थ मेंशन है, उसमें जो आपका नेम मेंशन है, जिसमें जहां गैप है उसके हिसाब से आप इसको फॉर्म को डालिएगा। अब क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिएंगे, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट। अगर आप ट्वेल्थ अभी कर रहे हो, मार्कशीट रिजल्ट नहीं है, तो फिर आप वहाँ पे एडमिट कार्ड रख सकते हैं अपने पास में, डोमिसाइल आपके पास में होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए, आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड रखिए अपने पास में, और अगर आपके पास में विशेष दिव्यांग सर्टिफिकेट भी है तो आप वो भी रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास में कोई स्पोर्ट्स कोटा या आर्मी या कुछ एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट है तो वो भी आप अपने पास में रख सकते हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिएंगे। अब अगर मैं बात करूं जय अकेडमी को लेके, तो जैसे मैंने आपको बताया कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपके टेस्ट हो रहे हैं डेली एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशंस वगैरह कहाँ मिलेगी, आप आ जाइए हमारे यूट्यूब चैनल पे, आपको अबाउट सेक्शन देखिएगा, अबाउट सेक्शन में आप आइए, यहाँ पे आपको मेरे नंबर मिल जाएंगे eight six one nine eight five zero five three two. Just थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको मिल जाएगी जय अकेडमी की एप्लीकेशन। आप प्ले स्टोर पे जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे अपने हिसाब से अपने बैच को, जैसे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो छत्तीसगढ़ से हैं और वो अब एम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो एम्स की तैयारी के लिए कैसे उनको स्ट्रेटेजी प्लान करनी चाहिए वो सारी चीज़ें जो है वो बताएंगे। अब आगे अगर मैं बात करूँ आपसे, ये है इंस्टाग्राम और टेलीग्राम। टेलीग्राम पे हज़ारों बच्चे हमारे साथ डेली जुड़ रहे हैं और इसके अंदर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट मिल रहा है, यानी कि आपको फ्री पीडीएफ, फ्री एनसीईआरटीज, आपके बुक के हिसाब से नोट्स, आपको किस तरीके से चीज़ें पढ़नी है, ये सारी चीज़ें जो है वो आपको मिल रही है। आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। आप देखिए करीब करीब ग्यारह हज़ार बच्चे जुड़ चुके हैं हमारे साथ में टेलीग्राम पे और यहाँ पे उनको free content, free notes available करवाए जा रहे हैं, क्लासेस अवेलेबल करवाई जा रही है नर्सिंग एप्टीट्यूड की, इंग्लिश की, आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की। डेली बेसिस पे लाइव क्लासेस होती है और हर संडे आपका मैराथन सेगमेंट भी रहता है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, जहाँ पे हज़ारों बच्चे आके पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको भी मिस नहीं करना। ये देखिए ऑलरेडी क्लासेस शेड्यूल्ड है मैराथन की, आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं, क्योंकि इन क्लासेस के अंदर पूरा फिजिक्स, पूरा केमिस्ट्री, पूरा नर्सिंग एप्टीट्यूड, पूरा बायोलॉजी, यानी पूरा सब्जेक्ट का निचोड़ निकाला गया है ताकि आप अपनी तैयारी को और अच्छे से कर पाएँ। बाकी आप अपने बैच को इनरोल कर लीजिए। अगर आप एम्स की तैयारी कर रहे हैं तो उम्मीद बैच को ज्वाइन करके अपनी स्टडी को स्टार्ट करो। और ये मौका है आपके पास में कि आप अपने और अपने माँ बाप का, अपने मम्मी पापा का सपना पूरा कर सकते हो, क्योंकि ये कुछ चंद दिन है हमारे पास, जो साठ से सत्तर दिनों का जो गैप है, अगर हमने यहाँ पे ठान लिया कि हाँ मैं कर लूँगा, कर लूँगी, तो सच में आप ठान सकते हैं, तो आप सच में आप कर सकते हैं। बाकी कोई हेल्प चाहिए तो आपका बड़ा भाई आपके पास में है ही है। कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत हो, आप मुझसे बात कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमको फॉलो कर सकते हैं, मुझे कॉल कर सकते हैं आप eight six one nine eight five zero five three two. Personally मैं खुद आपसे बात करूंगा। आप इस नंबर का स्क्रीनशॉट लीजिए और अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए जय भैया के नाम से, ताकि व्हाट्सएप पे कई बार मैं बहुत सारे स्टेटस वगैरह लगा देता हूँ, उससे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। उसके अलावा आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिए। साथ ही साथ में जैसा कि मैंने बताया व्हाट्सएप को लेके इस WhatsApp NUMBER को सेव ज़रूर कर लीजिए, ताकि कोई भी फ्यूचरिस्टिक डाउट हो तो आप डेफिनेटली मुझसे काउंसलिंग के दौरान तक भी कनेक्ट रह पाएंगे। तो मिलता है फिर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ में। जो बच्चा नया आया है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे, वीडियो को लाइक करें। Bye bye, take care, stay happy, stay healthy.